Hello friends, I am Ujjwal Kumar from IIT Patna और मैं आपका स्वागत करता हूं लर्निंग इंडिया में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है evaporation, centrifugation, sublimation, separating funnel, chromatography and distillation. तो अंत तक हमारे साथ बने रहिए और हम लोग देखते हैं सबसे पहले मेथड्स ऑफ सेपरेशन में हेट्रोजीनियस मिक्सचर। तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर जो है इसको हम लोग physical मेथड से क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। तो कुछ कुछ एग्जाम्पल्स है, जैसे कि आप देख सकते हो कि सीविंग। तो सीविंग हम लोग किसके केस में यूज़ करते हैं, जैसे कि आटा आपके घर पे आता होगा तो उसमें कितना बार क्या होता है कि इम्प्योरिटीज़ प्रेजेंट होता है, तो उसको हम लोग इस नेट की मदद से क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं सीविंग। हैंड पिकिंग हम लोग घर पे देखते हैं, जैसे कि कितनी बार ऐसा होता है कि आप दाल लाए और दाल में कुछ कंकड़ पर फंसा हुआ है तो उसको हम लोग हाथ से क्या करते हैं, निकाल देते हैं। तो स्मॉल लेवल पे ये दोनों है। और तीसरा है फिल्ट्रेशन। तो हमारे पास कंटामिनेटेड वाटर था, इसको हम लोग हमने यहाँ पे फिल्टर पेपर यूज़ किया। फिल्टर पेपर ने क्या किया कि ये जो इसके अंदर मिट्टी ये सब बना हुआ था उसको रेसिड्यू के रूप में इसको क्या कर लिया, ऊपर छान लिया, या फिर रेसिड्यू बेसिकली उसको बोल सकते हैं कि वहाँ पे जम गया वो। और जो प्योर वाटर था फिल्ट्रेट के रूप में था वो कहाँ मिल गया हमको, नीचे। अब हम लोग डिफरेंट डिफरेंट तरह के टेक्निक्स को देखेंगे जिसको हम लोग यूज़ करते हैं मेनली किसके लिए, सेपरेशन के लिए। तो सबसे पहले इवापोरेशन। तो सबसे पहले चलिए इवापोरेशन देखते हैं। तो आपने पढ़ा होगा सॉल्ट और वाटर के बारे में, इन दोनों का मिक्सचर जो है वो कैसा मिक्सचर है, होमोजीनियस मिक्सचर है और सॉल्यूशन बनाता है बेसिकली ये। तो अब होमोजीनियस मिक्सचर है, अब इसको सेपरेट करना है तो हम क्या करते हैं, नीचे से इसको बॉयल कर देते हैं। क्या करते हैं, बॉयल करते हैं। जैसे ही बॉयल करते हैं तो वाटर जो है वो क्या हो जाता है, इवापोरेट कर जाता है और सॉल्ट यहाँ पे बच जाता है। तो यहाँ पे याद आपको क्या रखना है कि इवापोरेशन उस केस में यूज़ करते हैं जहाँ पे एक कंपोनेंट नॉन वोलेटाइल हो और दूसरा वोलेटाइल हो। तो आप बोलेंगे वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल का क्या मतलब है, तो वोलेटाइल का मतलब होता है जो कि वेपर में कन्वर्ट हो। वोलेटाइल का मतलब क्या है, जो कि वेपर में कन्वर्ट हो। और नॉन वोलेटाइल का मतलब क्या है, जो कि वेपर में कन्वर्ट ना हो। वो नॉन वोलेटाइल का मतलब क्या है, जो वेपर में कन्वर्ट ना हो, जैसे कि सॉल्ट। और वोलेटाइल क्या हो गया, वाटर। यहाँ तक क्लियर है आपको? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसी अब ncert में जो बताया गया इवापोरेशन के लिए एग्जाम्पल दिया गया वो ये दिया गया है। इसमें हम लोग क्या किए कि एक बीकर है, बीकर में क्या रख दिए, पानी, ठीक है। अब नीचे बंसन बर्नर से इसको जला रहे हैं। अब जैसे ही इसको बेसिकली हीट कर रहे हैं, जलाना सही नहीं वर्ड है, हीट कर रहे हैं। जैसे ही हम इसको हीट करते हैं तो वाटर से क्या होता है, ऊपर का जो वॉच ग्लास है, ऊपर का जो वॉच ग्लास है वो क्या होगा, गर्म होगा। जैसे कि आप लोग देखे होंगे घर पे जितने कभी हम लोग कुकिंग करते हैं ना, तो कुकिंग को फास्ट करने के लिए उसके ऊपर से हम लोग क्या कर देते हैं, कोई थाली रख देते हैं। और जब थाली को, थाली बेसिकली क्या होता है, थाली जो होता है वो गर्म हो जाता है। उसी तरह ये वॉच ग्लास जो होगा वो क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। अब जब ये वॉच ग्लास गर्म होगा तो इसके अंदर जो इंक प्रेजेंट है ना वो भी क्या होगा, गर्म। अब ये इंक गर्म होगा तो इसमें जो वाटर वेपर प्रेजेंट था, वाटर प्रेजेंट था वो वेपर के फॉर्म में क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा और हमको मिल क्या जाएगा, इंक। तो आप बोलोगे इतना क्यों अरेंजमेंट करने का ज़रूरत था, डायरेक्ट हीट करते। तो डायरेक्ट हीट करते तो ये जो हमारे पास इंक था ना, संभावना था कि ये क्या करता है, ज़्यादा हीट के कारण इसके वॉच ग्लास में जम जाता। बेसिकली जम जाने का मतलब है सूख जाता वहीं पे, तो सेपरेट हमको अच्छे तरीके से नहीं मिल पाता। लेकिन ये ज़्यादा फिजिबल तरीका है। कितना बार आप देखे हो कि घर पे भी कितना बार ये होता है ना कि हम लोग सब्ज़ी गर्म करते हैं और सब्ज़ी में अगर ज़्यादा लिक्विड नहीं रहता है तो हम लोग क्या करते हैं कि डायरेक्ट उसको गर्म नहीं करते, नहीं तो सब्ज़ी या फिर दाल क्या होता है, जल जाता है। उसी तरह का how can we obtain coloured component dye from blue black ink. तो ये हमारे पास एक क्वेश्चन था जिसको हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं centrifugation. तो इसके पहले हम लोग देखे थे इवापोरेशन। इवापोरेशन का टेक्निक क्या था, एक वोलेटाइल होना चाहिए, एक क्या होना चाहिए, नॉन वोलेटाइल, मतलब कि एक वेपर में कन्वर्ट होगा, दूसरा वेपर में कन्वर्ट नहीं होगा। ये जो centrifugation आप यहाँ पे देख रहे हो, centrifugation जो बेस्ड होता है वो डेंसिटी पे बेस्ड होता है। किसके बेसिस पे, इसको याद रखो आप एकदम, डेंसिटी के बेसिस पे हम लोग क्या कर रहे हैं, सेपरेशन कर रहे हैं। किसके बेसिस पे, डेंसिटी के बेसिस पे। अब इसमें करते क्या है हम लोग, इसका सबसे इजी जो एग्जाम्पल है ना वो है वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन जो है वो centrifugation का एग्जाम्पल है। तो वॉशिंग मशीन में आप कपड़ा डालते हो, अब वो जैसे ही घूमता है तो वाटर का डेंसिटी ज़्यादा रहता है तो वो कहाँ जाता है, नीचे। और नीचे हम लोग क्या लगा देते हैं, उसके स्मॉल स्मॉल होल्स कर देते हैं जिससे वाटर बाहर निकल जाता है। उसी तरह क्या होता है कि यहाँ पे मेरे पास टेस्ट ट्यूब है, अब टेस्ट ट्यूब में मेरे पास लिक्विड है, अब इस टेस्ट ट्यूब को घुमाएंगे, इस टेस्ट ट्यूब को क्या करेंगे, घुमाएंगे, तो जो हायर डेंसिटी वाला है ना, जो हायर डेंसिटी वाला है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नीचे जाके बैठ जाएगा। तो इसी टेक्निक को हम लोग क्या बोलते हैं, centrifugation. इसी टेक्निक को क्या बोलते हैं, centrifugation. यहाँ पे दिया गया, आप इसको पढ़ सकते हो। डेयरी फॉर्म में इसको यूज़ करते हैं बेसिकली क्या निकालने के लिए, फुल मिल्क क्रीम में से क्रीम निकालने के लिए यूज़ करते हैं। ये ncert से मैंने लिया है ताकि ncert में क्योंकि ये दिया हुआ था और ये जनरली हम लोग को समझ में नहीं आता है। तो अब और इसका क्या क्या एप्लीकेशन है, तो डायग्नोस्टिक लैबोरेटरीज में यूज़ करते हैं ब्लड और यूरिन टेस्ट के लिए, डेयरीज में और होम में सेपरेट मटर बटर फ्रॉम क्रीम से, और वॉशिंग मशीन का एग्जांपल मैंने दे दिया था। How can we separate a mixture of two immiscible liquid, sorry यहाँ पे गल, गलती हो गया, ये इमिसिबल लिक्विड है। क्या है, इमिसिबल लिक्विड। इमिसिबल का मतलब क्या होता है, जो लिक्विड आपस में घुले नहीं, जैसे कि केरोसिन ऑयल हो गया और इसको बोलते हैं इमिसिबल। मिसिबल का मतलब है कि जो घुल जाए और इमिसिबल का मतलब जो ना घुले।
तो जो ना घुले उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, separating_funnel. क्या यूज़ करते हैं, separating_funnel. इसमें भी डेंसिटी ही की पॉइंट है। की पॉइंट क्या है, प्रिंसिपल। की पॉइंट आप याद रखो, डेंसिटी है इमिसिबल लिक्विड के लिए। और इसको हम लोग separating_funnel से क्या कर रहे हैं, सेपरेट कर रहे हैं। और पीछे भी डेंसिटी था लेकिन वो मिसिबल था, और ये क्या है, इमिसिबल। तो इसमें क्या करते हैं कि यहाँ पे separating_funnel है मेरे पास। अब separating_funnel में जैसे ही हम डालते हैं दो इमिसिबल लिक्विड का, तो जो हायर डेंसिटी वाला रहता है वो कहाँ रहता है, नीचे, और जो कम डेंसिटी वाला रहता है, और जो कम डेंसिटी वाला रहता है, जस्ट वेट अ मिनट, और जो कम डेंसिटी वाला रहता है वो कहाँ रहता है हमारे पास, वो हमारे पास रहता है ऊपर में। वो कहाँ रहता है, ऊपर में। अब दोनों सेपरेट हो गया, नीचे स्टॉप कॉक लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है, स्टॉप कॉक, मतलब कि नल जैसा है ये। अब नल जैसा है तो इसको चालू करते हैं तो वाटर पहले कहाँ जाता है, नीचे, और केरोसिन कहाँ रह जाता है, ऊपर। इसी प्रोसेस को बोलते हैं separating_funnel से हम लोग क्या कर दिए, सेपरेट कर दिए। ठीक है, अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। एप्लीकेशन ऑयल और वाटर को सेपरेट करने के लिए। और ये दू-, दूसरा पॉइंट है, इसको आप याद रख सकते हो, ये अभी आपको उतना समझ में नहीं आएगा। आप टेंथ में या फिर ट्वेल्थ में आप जाओगे, मेटलर्जी जो चैप्टर है आप पढ़ोगे तो उसमें आपको क्लियर होगा। ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। The principle is that immiscible liquid separate out in layers, NCERT से लिया है मैंने, डिपेंडिंग ऑन देयर डेंसिटीज। तो इसमें मैं एनसीईआरटी बहुत अच्छे से कवर कर रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। अब यहाँ पे सॉल्ट और अमोनियम क्लोराइड, तो अमोनियम क्लोराइड के बारे में आप पढ़े थे, इस पॉइंट को आप याद रखो। यहाँ पे सॉल्ट है और अमोनियम क्लोराइड है, तो एक जो है वो सबलाइम ऑब्जेक्ट है। एनसीईआरटी से फिर से मैंने लिया है इस, इस पैरा को। Some examples of solids which sublime are, sublime का मतलब है कि सॉलिड से डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, गैस में, या फिर आप बोल सकते हो वेपर फेज में। सॉलिड से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर फेज में। और इसके एग्जाम्पल्स दिए हैं यहाँ पे, एग्जाम्पल्स आप याद रखना, एक नंबर में पूछ सकता है कि कौन इसमें से सबलाइम ऑब्जेक्ट है। तो अमोनियम क्लोराइड, कैम्फर, नेप्थलीन और एंथ्रासीन, सब किसके एग्जाम्पल्स हैं, सब एग्जाम्पल्स हैं सबलाइम के, मतलब कि और सॉल्ट जो है वो सबलाइम का एग्जाम्पल नहीं है। तो एक है सबलाइम और दूसरा सबलाइम नहीं है। तो अब देखिए एक्टिविटीज एनसीईआरटी में बताया है क्या करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, एक चाइना डिश है। चाइना डिश का मतलब कोई बर्तन ले ली है, नीचे से बंसन बर्नर से इसको गर्म कर रहे हैं। अब यहाँ पे मेरे पास मिक्सचर था किसका, अमोनियम क्लोराइड का और सॉल्ट का। अब अमोनियम क्लोराइड और सॉल्ट का हमारे पास ये मिक्सचर था। अब क्या किए, जैसे ही इसको हीट किए तो जो अमोनियम क्लोराइड है वो सॉलिड से डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, गैस में, ऊपर गया। अब यहाँ पे कॉटन प्लग इसीलिए लगाएँ ताकि ये बाहर ना निकल जाए। अब जैसे ही गर्म कर रहे हैं तो अब इसका जो वॉल है, यहाँ पे जो वॉल्स है वो ठंडा है रिलेटिवली, इसके मुकाबले क्या है, ठंडा। तो अब क्या होगा कि ये इसके बॉर्डर पे जाके जम जाएगा, जो वेपर था ठंडा होके।
लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होगा, डायरेक्ट गैस से किसमें कन्वर्ट होगा? सॉलिड में। अब पूरा कन्वर्ट हो गया, अब इसको सेपरेट कर देंगे तो चाइना डिश में बच क्या जाएगा मेरे पास? सॉल्ट। और जो ऊपर बचेगा वो क्या बच जाएगा? अमोनियम क्लोराइड। तो इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम लोग? सब्लिमेशन से सेपरेट करना। किससे सेपरेट करना? सब्लिमेशन से सेपरेट करना। तो इसके बाद है हमारे पास क्रोमेटोग्राफी, जिसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो प्लीज़ हमारे साथ बने रहिए। लर्निंग इंडिया के, लर्निंग इंडिया ये यूट्यूब चैनल है, इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पूछिए। आपके डाउट्स है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। Thank you.